हेलो स्टुडेंट्स गुड मॉर्निंग आज हम क्लास 7 का साइंस का 6 चैप्टर रेट करेंगे तो केमिकल चेंज के बारे मैं आपको पता ही चुक्कियों पहले तो नेक्स्ट जो अब वीडियो बनानी है देखो क्या है एक्टिविटी 6.6 के अपोरिंग चलेंगे यहां पर आपको क्या दिख रहे है एक फ्लेम दिख रहे हैं क्या है यह फ्लेम मैंगनेशियम रिबन को जिलाया गया है जब भी मैंगनेशियम रिबन को जलाते हैं तो महां से वाइट फ्लेम नजर आते हैं जैसे कि यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं ठीक है किसी भी चीज को ज sandpaper से उसको क्या किया साफ किया ? केरा candle frame और उसको candle flame के पास लाती है और क्या देखते है ? white light marsha दिखती है when it is canning burn जब इसको जिलाया जाता है behind a powder तो बहाँ पर कुछ powder रहा जाता है और बहाँ पाउडर कैसा कलर का है ? वाइट कलर का powder है कीकिया ? magnesium plus oxygen after this reaction MgO, यहाँ पर क्या reaction होईगी, Mg plus O2, after this reaction, 2Mg, sorry, 2MgO, चिक है, तो magnesium और oxygen को यहाँ mix करते हैं, तो क्या मैंचता है, 2Mg, यानि magnesium oxide, तो यहाँ पर हम बात कहते हैं, यहाँ पर अगर हम किसी दूसरे उसकी बात करते हैं, acid की या फिर रिटमस फेपर की, तो महाँ पर आपको मैंने याद होतो, इससे पहले चैप्टर में तरवाए था, कि जब भी हम acidic और base का देखते हैं, तो acid को है, वो blue color से red में change हो जाता है, लिटमस फेपर पर जब acid को डाला जाता है, और next में बताया था, जो base अगर हम निटमस फेपर पर डालती है, अगर वो red color का निटमस फेपर है, वो किसमें convert हो जाएगा, blue color में change हो जाएगा, ओके, यह आपको याद रखने हैं, आप कुछ equation है, देखो नीचे की हुई है, magnesium oxide plus water after this reaction magnesium hydroxide, यह आपको formula याद रखने है, magnesium oxide MgO, water H2O, after this reaction magnesium hydroxide, जो किसका काम कर रहा है, एक भी इसका काम कर रहा है, और यह एक नई substance को बनाने का काम कर रहा है, activity 6.7 में देखो, दो आपको बिकर दिखाए गए हैं, देखे, अब फर्स्ट बिकर में क्या solution है, copper sulfate, इसका formula क्या होता है, CUSO4, क्या होता formula CUSO4, तो इसनी क्या किया, फर्स्ट बिकर में copper sulfate है, उसमें iron blade को डाल दिया, देखे, जैसे ही iron blade को डाल दिया गया, और उसको नि ग्रीन कलर, ओके, देखे, यहां दिखाए, अभी रखाए, copper sulfate solution, blue, प्लस iron, iron क्या, iron blade, after this reaction, iron sulfate solution, जो iron sulfate solution, जो iron sulfate solution है, वो कैसे color हो जाएगा, green, और जो copper का color होगा, क्या हो जाएगा, brown color, इस blade पर आचेगा, ठीके, इसकी एक reaction है, जो आपको क्या करनी है, याद रखनी है क्या होगी देखो, Cu, SO4, प्लस Fe, after this reaction, Fe, SO4, प्लस Cu, तो यहाँ पर copper sulfate, प्लस iron, after this reaction, iron sulfate, प्लस copper, यह activity 6.7 की, आपको क्या करनी है, रीट करनी है, और अच्छे से रीट करनी है, ताकि आप आगे जो मैं बढ़ाऊं, रीट करवाऊं, वो भी आपको समझा सके,